नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज के इस वीडियो में हम जनवरी से लेकर के जून 2022 के बीच में जो भी हमारे करंट अफेयर के बेस्ट 500 प्रश्न हैं उन सारे प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है वह आपको टेलीग्राम चैनल KV GuruJi या KV GuruJi dot in के ऊपर मिल जाएगी। वहां से आप इसके पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो की हम लोग शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि 26 जून को दिन में 10 बजे Unacademy के ऐप पर एक mega government exam scholarship test conduct करवाया जाएगा। तो अगर आप इस टेस्ट में हिस्सा लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी, उस लिंक के ऊपर आप लोग क्लिक करिए, Unacademy का ऐप इंस्टॉल करिए। जब आपसे कोड पूछा जाएगा तो यूज करिएगा कोड KV10। तो ये जो टेस्ट है वह बिल्कुल फ्री है और आपके SSC और बैंक के जो एग्जाम हैं उनके पैटर्न के ऊपर आधारित है। इसमें अगर आपकी रैंक वन आती है तो आपको चालीस हज़ार रुपये का लैपटॉप दिया जाएगा। आपकी रैंक दो आती है तो आपको बीस हज़ार रुपये का मोबाइल दिया जाएगा। रैंक तीन पर आपको दस हज़ार रुपये का ईयरपॉड और रैंक चार और पाँच आने पर आपको यहाँ पर गिफ्ट वाउचर Unacademy की तरफ से दिए जाएंगे। तो टेस्ट बिल्कुल फ्री है, नीचे आपको लिंक मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके इनरोल जरूर कर लीजिए। Unacademy के ऊपर डेली मेरी लाइव क्लास भी होती है। तो दिन में जो बारह बजे वाली क्लास है इसमें हम लोग SSC MTS के लिए जीके और करंट अफेयर के सौ प्रश्नों को डेली डिस्कस करते हैं एक घंटे के लिए। और रात में जो हमारी दस बजे वाली क्लास है इसमें हम लोग टॉपिक वाइज जीके डिस्कस कर रहे हैं, मुख्य रूप से वह प्रश्न जो पिछले एक से दो सालों में किसी न किसी एग्जाम में आ चुके हैं। तो इन दोनों क्लास से जुड़ने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में ही मेरी प्रोफाइल की लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके आप मुझसे जुड़ सकते हैं। तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, अगर आपके कोई डाउट या सवाल होते हैं तो आप इसी नंबर पर मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और अगर आपको Unacademy के किसी कोर्स पर मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए तो भी आप इसी नंबर पर मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि जून 2022 में नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस के द्वारा किसे भारत के पंद्रहवें राष्ट्रपति के पद के लिए उम्मीदवार घोषित किया गया। तो आपको ये ध्यान रखना है कि हमारी जो Draupadi Murmu है उड़ीसा की, जो कि झारखंड राज्य की पूर्व राज्यपाल रह चुकी हैं, एनडीए के द्वारा इनको यहाँ पर राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार घोषित किया गया है। तो इस प्रश्न के लिए डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो Draupadi Murmu का नाम आप लोगों ने पहले भी करंट अफेयर में पढ़ा होगा। आपको ये ध्यान रखना है कि एनडीए की तरफ से यानी कि भारतीय जनता पार्टी और उसके जो सहयोगी दल हैं उनकी तरफ से ये उम्मीदवार होंगी राष्ट्रपति पद के लिए। वहीं पर अगर हम लोग विपक्ष की बात करते हैं तो विपक्ष की तरफ से यशवंत सिन्हा साहब हमारे राष्ट्रपति के उम्मीदवार होंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि 25 जुलाई को 2022 में हमारे जो नए राष्ट्रपति चुने जाएंगे उनका शपथ ग्रहण होगा। तो इस प्रश्न के लिए डी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम के कप्तान सुनील छेत्री अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सर्वाधिक गोल करने के मामले में किस स्थान पर पहुंच गए हैं? तो ध्यान रखिएगा, अगर हम लोग बात करते हैं सक्रिय खिलाड़ियों की तो उन सूची में ये तीसरे स्थान पर हैं। तो इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। आपको ये ध्यान रखना है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो गोल करने का रिकॉर्ड है वो क्रिस्टियानो रोनाल्डो के पास में है, जिन्होंने 117 गोल किए हैं। दूसरे नंबर पर नाम आता है लियोनल मेसी का, जिनके नाम पर छियासी गोल हैं। आपको ध्यान रखना है कि हमारे जो कप्तान सुनील छेत्री हैं, इन्होंने अभी चौरासी गोल कर दिए हैं और इस प्रकार से दुनिया में जो सक्रिय सबसे ज़्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी हैं उस सूची में ये तीसरे स्थान पर आ चुके हैं और ओवरऑल कैटेगरी में ये पांचवें स्थान पर आ चुके हैं। तो इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि प्रत्येक वर्ष 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है, तो बताइए वर्ष 2022 में इसका विषय क्या है? तो वर्ष 2022 की अगर हम लोग बात करते हैं तो इस साल का विषय है मानवता के लिए योग। क्या है? मानवता के लिए योग इस बार का विषय है, यानी कि योगा फॉर ह्यूमैनिटी। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो हर साल 21 जून को ये आपका अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस मनाया जाता है और आपको ये ध्यान रखना है कि 2014 में पीएम नरेंद्र मोदी के प्रस्ताव पर संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा इसे मनाए जाने की घोषणा की गई थी। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में भारत सरकार ने कितने वर्ष की सेवा के लिए अग्निपथ मिलिट्री रिक्रूटमेंट योजना को लॉन्च किया है? तो ये योजना आपके चार वर्षों के लिए सेवा के लिए होगी। यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो वह बच्चे जिनकी एज 17.5 से लेकर के 23 साल के बीच में है, वह इस योजना के अंतर्गत जब फॉर्म भरे जाएंगे तो उसमें अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पर आपको चार सालों की नौकरी दी जाएगी सरकार की तरफ से। तो काफ़ी बेकार योजना है, सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में प्रकाशित पुस्तक Gautam Adani the man who change India के लेखक कौन हैं? तो ये जो पुस्तक है वो भारत के बिजनेस टाइकून गौतम अडानी के ऊपर लिखी गई है और इसे लिखा है आर एन भास्कर ने। तो बस इतना ध्यान रखिएगा कि Gautam Adani the man who change India नाम की जो पुस्तक है इसको आर एन भास्कर ने लिखा है। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में किस केंद्रीय मंत्री ने राष्ट्रीय योग ओलंपियाड का उद्घाटन किया है? तो ये जो राष्ट्रीय योग ओलंपियाड है दिल्ली में इसका आयोजन किया गया और इसका उद्घाटन हमारे केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान साहब ने किया है। तो इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको ये भी ध्यान रखना है कि ये जो नेशनल योगा ओलंपियाड है इसका आयोजन शिक्षा मंत्रालय के द्वारा National Council of Educational Research and Training के साथ में मिलकर के कराया गया है। तो ए ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में चीन देश ने फुजियान नामक अपने डैश डैश एयरक्राफ्ट कैरियर को लॉन्च किया है। तो ध्यान रखिएगा, ये जो चीन के द्वारा फुजियान नाम का एयरक्राफ्ट लॉन्च किया गया है ये चीन का तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर है, यानी कि इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। इससे पहले दो एयरक्राफ्ट चीन के पास में ऑलरेडी हैं, जिसमें से इसका जो पहला एयरक्राफ्ट कैरियर है उसका नाम लियोनिंग है, जिसको इन्होंने 2012 में लॉन्च किया था, और दूसरा जो इनका एयरक्राफ्ट है उसका नाम है सैंडोंग। तो पहला वाला लियोनिंग था, दूसरा वाला सैंडोंग है और तीसरा वाला इन्होंने जो लॉन्च किया है उसका नाम है फुजियान। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में पीएम नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में पुनर्निर्मित कालिका देवी मंदिर का उद्घाटन किया है? तो ये जो कालिका देवी मंदिर है ये आपको गुजरात में देखने को मिलेगा, जिसका उद्घाटन अभी हमारे पीएम नरेंद्र मोदी साहब ने किया है। तो इस प्रश्न के लिए सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो इस टेम्पल की बात करें तो गुजरात में जो हमारा पंचमहल जिला है वहां पर पावागढ़ की पहाड़ियों पर यह मंदिर आपको मिलेगा, जिसको फिर से रिनोवेट किया गया था और इसका उद्घाटन पीएम मोदी साहब ने किया है। अगला प्रश्न है कि विश्व पर्यावरण दिवस 2022 के लिए संयुक्त राष्ट्र के द्वारा घोषित थीम क्या था? तो ये जरूर ध्यान रखिएगा, इस बार जो हमारा विश्व पर्यावरण दिवस है, जिसको हम लोग हर साल 5 जून को मनाते हैं, इसका विषय है केवल एक पृथ्वी। क्या? ओनली वन अर्थ इसका विषय है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो आपको ये ध्यान रखना है कि पर्यावरण दिवस पहली बार 1974 में मनाया गया था। 2022 का विषय है ओनली वन अर्थ, और अगर हम लोग होस्ट नेशन की बात करते हैं तो स्वीडन इसका होस्ट नेशन है। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में रक्षा मंत्रालय ने डीआरडीओ के टेक्नोलॉजी विकास निधि प्लान में कितनी राशि की वृद्धि की है? तो पहले इसके लिए जो राशि निर्धारित थी वो हमारी 10 करोड़ रुपए थी, और अब रक्षा मंत्रालय ने इसकी राशि को बढ़ा करके 50 करोड़ कर दिया है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हर साल विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया जाता है? यानी कि जो हमारे रिफ्यूजी हैं उनके लिए ये दिवस मनाया जाता है और हर साल 20 जून को हम लोग ये दिवस मनाते हैं। तो यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो इस बार का विषय क्या है? तो इस बार का विषय है whoever whatever whenever everyone has a right to seek safety. तो ये इसका विषय है, ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2026 में फीफा पुरुष फुटबॉल विश्व कप का जो आयोजन है ये किस देश में किया जाएगा? तो 2022 वाला आप सभी को पता है कि कतर की राजधानी दोहा में होगा, लेकिन 2026 के अगर हम लोग फीफा पुरुष फुटबॉल विश्व कप की बात करें तो इसका आयोजन अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको में किया जाएगा। तो इस प्रश्न के लिए डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। आपको नीचे कमेंट में मुझे ये बताना है कि अगले साल महिलाओं का फीफा विश्व कप होगा, तो ज़रा मुझे कमेंट में ये बता दीजिए कि महिलाओं वाला जो फीफा विश्व कप है 2023 में, उसका आयोजन किस देश में किया जाना है। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में भारत ने अग्नि चार बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया है, तो इसकी रेंज कितनी है? तो ये जो हमारी मिसाइल है इसकी रेंज है 4000 किलोमीटर। कितनी है? 4000 किलोमीटर इसकी रेंज है और इसका परीक्षण अभी उड़ीसा में अबुल कलाम द्वीप से किया गया, तो बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में भारतीय वायुसेना के विरासत केंद्र की कहां पर स्थापना किए जाने की घोषणा हुई है? तो ये जो विरासत केंद्र है उसकी स्थापना चंडीगढ़ में की जाएगी। तो इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो बस आपको ध्यान रखना है कि हमारे इंडियन एयरफोर्स का एक हेरिटेज सेंटर बनाया जाएगा और इस हेरिटेज सेंटर का निर्माण आपके चंडीगढ़ में होना है। अगला प्रश्न है कि बर्मिंघम में आयोजित होने वाले 2022 के राष्ट्रमंडल खेलों में कितने भारतीय खिलाड़ी हिस्सा लेंगे? तो टोटल अगर हम लोग इंडियन प्लेयर की बात करें तो इनकी संख्या होगी 147। कितने लोग होंगे? एक खिलाड़ी हमारे हिस्सा लेंगे। तो इस प्रश्न के लिए सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो ये आप लोग देख सकते हैं हमारे भारत की तरफ से टोटल एक खिलाड़ी हिस्सा लेंगे, जिसमें से अड़सठ आपके पुरुष खिलाड़ी होंगे और 79 यहाँ पर महिला खिलाड़ी हिस्सा लेने वाली हैं। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में किस भारतीय एयरपोर्ट को स्काई ट्रैक्स पुरस्कारों में भारत का सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट घोषित किया गया है? तो भारत का जो सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट है वो हमारा बेंगलुरु का कैंपेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ये जो आपके अवार्ड दिए गए इसमें एक बार फिर से कतर का जो हमाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो दुनिया का सबसे बेहतरीन एयरपोर्ट चुना गया। वहीं पर अगर हम लोग अपने कैंपेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की बात करते हैं तो ये आपके भारत और दक्षिण एशिया का सबसे बेहतरीन एयरपोर्ट चुना गया है। तो डी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में रक्षा मंत्रालय ने किस कंपनी के साथ अस्त्र मार्क वन मिसाइल के लिए उनतीस सौ इकहत्तर करोड़ रुपए का सौदा किया है? तो ये सौदा हमने भारत डायनामिक्स लिमिटेड के साथ किया है, जरूर ध्यान रखिएगा। मिसाइल का नाम है अस्त्र मार्क वन। तो इस प्रश्न के लिए सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, कई बार परीक्षाओं में ये भी पूछा जाता है कि अस्त्र हमारे किस प्रकार की मिसाइल है, तो ये आपकी हवा से हवा में मार करने में सक्षम है, यानी कि यह एक एयर टू एयर मिसाइल है।
अगला प्रश्न है कि जून 2022 में Godavari class guided missile frigate INS Gomti को कहां पर डिकमीशन किया गया है? तो 34 सालों की सेवा के बाद में ये जो हमारा शिप है इसको मुंबई में डीकमीशन कर दिया गया। तो इस प्रश्न के लिए डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में उत्तराखंड हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो उत्तराखंड हाईकोर्ट के जो हमारे नए चीफ जस्टिस बन गए हैं, नाम इनका है जस्टिस विपिन सांघी। क्या नाम है? जस्टिस विपिन सांघी इनका नाम है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। दरअसल विपिन सांघी की अगर हम लोग बात करें तो इसी साल मार्च महीने में ये आपके दिल्ली हाई कोर्ट के एक्टिंग चीफ जस्टिस बने थे और अब इनको उत्तराखंड का नया चीफ जस्टिस अपॉइंट कर दिया गया है। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में तेलंगाना हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो तेलंगाना हाई कोर्ट के जो नए चीफ जस्टिस बने हैं, नाम इनका है जस्टिस उज्जवल भुयन। क्या नाम है? जस्टिस उज्जवल भुयन इनका नाम है। तो इस प्रश्न के लिए डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो जस्टिस उज्जवल भुयन की बात करें तो ये हमारे तेलंगाना हाई कोर्ट के पहले एक जज थे और अब इनको इसका चीफ जस्टिस बना दिया गया है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट की बात करें, जस्टिस अमजद ए सैयद। क्या नाम है? जस्टिस अमजद ए सैयद। ये हमारे हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस बन गए हैं। तो बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। इसके अलावा आपको ये ध्यान रखना है कि हमारे जो जस्टिस शिंदे संभाजी शिवाजी हैं, ये आपके राजस्थान हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस बने हैं। जस्टिस रश्मीन मनहर बाई छाया की अगर हम लोग बात करें तो ये आपके असम के गुवाहाटी हाईकोर्ट की नई चीफ जस्टिस बन गई हैं। और सतीश चंद्र शर्मा जी की अगर हम बात करें तो ये दिल्ली हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस बने हैं। तो ये नाम ध्यान रखिएगा, फिलहाल बी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में जीएसटी परिषद की जो सैंतालीसवीं बैठक है इसका आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो इसका जो आयोजन है वो हमारे श्रीनगर में होगा। ऐसा दूसरी बार हो रहा है कि जब जीएसटी परिषद की बैठक श्रीनगर में होगी तो यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको ये ध्यान रखना है कि जो जीएसटी परिषद होता है इसके हेड हमारे देश के फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं। वर्तमान में जो हमारी निर्मला ताई हैं वो इसके हेड हैं, तो बी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में किस देश में नाटो के शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया? तो ये शिखर सम्मेलन आयोजित होने वाला है कहाँ पर? स्पेन की राजधानी मैड्रिड में। कहाँ पर होगा?
स्पेन की राजधानी मैड्रिड में इसका आयोजन होगा। तो यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो नाटो के जो हमारे 30 देश हैं वे इसमें हिस्सा लेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जापान के जो हमारे प्रधानमंत्री हैं जिनका नाम फूमियो किशिदा है, वो भी पहली बार इस समिट में हिस्सा लेने वाले हैं। तो याद रखिएगा ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 में किस देश की अध्यक्षता में चौदहवें ब्रिक्स सम्मेलन का आयोजन किया गया? हालांकि ये जो आयोजन है वो 23 और 24 को किया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा चीन इस बार ब्रिक्स समिट को होस्ट कर रहा है। यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको ये भी ध्यान रखना है कि हमारे देश की तरफ से पीएम नरेंद्र मोदी साहब इस चौदहवें ब्रिक्स सम्मेलन को वर्चुअली ज्वाइन करेंगे और चाइना के जो प्रेसिडेंट हैं जिनका नाम सी पी जिनपिंग है, ये इसको करेंगे होस्ट। विषय की अगर हम लोग बात करते हैं तो foster high quality BRICS partnership usher in a new era for global development, ये इसका विषय होगा। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में किस भारतीय अमेरिकी को वेरिजॉन बिजनेस ने अपना नया सीईओ नियुक्त किया है? तो वेरिजॉन बिजनेस नाम की जो कंपनी है उसने हमारे सौम्या नारायण संपत को अपना नया सीईओ अपॉइंट कर दिया है। तो ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो हम भारतीयों के लिए खुश होने का एक और मौका है क्योंकि हमारे भारतीय मूल के एक व्यक्ति हैं जिनका नाम सौम्या नारायण संपत है और ये आपके वेरिजॉन बिजनेस कंपनी के नए सीईओ बने हैं। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में आईआईएससी बेंगलुरु में किसने IISc centre for brain research का उद्घाटन किया है? तो बेंगलुरु भी पहुंच गए थे हमारे पीएम मोदी साहब और उन्हीं के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं ये हमारे पीएम मोदी साहब हैं जिनके द्वारा जो आपका आईआईएससी बेंगलुरु है वहां पर इस ब्रेन रिसर्च सेंटर का उद्घाटन किया गया। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में भारत ने पृथ्वी सेकंड बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया, तो बताइए इसकी रेंज कितनी है? तो पृथ्वी सेकंड बैलिस्टिक मिसाइल की बात करें इसकी रेंज है 350 किलोमीटर। कितनी है? 350 किलोमीटर। तो इस प्रश्न के लिए डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2022 में भारत सरकार ने किस उद्योगपति को आरबीआई बोर्ड में नियुक्त किया है? तो भैया इनके सरकार के साथ में रिश्ते काफ़ी अच्छे हैं। वैसे भी हमारे देश के सारे बिजनेसमैन के रिश्ते सरकार के साथ अच्छे ही होते हैं। तो नाम इनका आनंद महिंद्रा है। यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो टोटल वैसे हमारे चार व्यक्ति हैं जिनको अपॉइंट किया गया है, जिनमें से एक आनंद महिंद्रा है, दूसरे पंकज पटेल हैं, तीसरे बेनू श्रीनिवासन हैं और चौथे हैं रविंद्र ढोलकिया। तो ये नाम आपको ध्यान रखने हैं।
अगला प्रश्न है कि जून 2022 में APEDA ने किस देश में मैंगो त्यौहार का आयोजन किया है? तो ये जो हमारा मैंगो त्यौहार है इसका आयोजन बहरीन देश में किया गया। तो इस प्रश्न के लिए सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। दरअसल जो हमारे यहाँ पर agricultural and product processed food product export development authority है, इसी के द्वारा बहरीन में इस आम महोत्सव का आयोजन किया गया, जिसमें हमारे देश के कई राज्यों के 34 आम की वैरायटियों की प्रदर्शनी की गई है। तो ये ध्यान रखेंगे, सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पवन ऊर्जा के उपयोग की संभावना का पता लगाने के लिए वर्टिकल एक्सिस विंड टरबाइन व सोलर पीबी हाइब्रिड लॉन्च करने वाला पहला हवाई अड्डा कौन बना है? तो पहले हवाई अड्डे की बात करें, नाम इसका है मुंबई। क्या है? मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है उसने वर्टिकल एक्सिस विंड टरबाइन को इंस्टॉल कर दिया है अपने हवाई अड्डे पर कुछ इस प्रकार से, और इसके माध्यम से जो आपकी बिजली जनरेट होगी उसका यूज इस एयरपोर्ट पर किया जाएगा। तो ऐसा करने वाला ये भारत का पहला एयरपोर्ट बना है। बी ऑप्शन हो जाएगा, यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 में जारी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में हमारा देश भारत किस स्थान पर है? तो भारत की बात करें, हमारा प्रेस वैसे भी काफ़ी अच्छा काम करता है, आपको पता ही है। तो दुनिया में हम लोग 150वें स्थान पर हैं। इस प्रश्न के लिए सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो ये जो रिपोर्ट है उसको रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा जारी किया जाता है। नॉर्वे की प्रेस दुनिया में सबसे बेहतरीन है, जो कि पहले स्थान पर है। अगला प्रश्न है, मई 2022 में प्रकाशित पुस्तक लीडर्स पॉलिटिशियन सिटीजन्स के लेखक कौन हैं? तो ये जो हमारी पुस्तक है इसको राशिद किदवई साहब ने लिखा है। ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2022 में केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के नए अध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो बात हो रही है सीबीडीटी की, और इसकी जो हमारी नई चेयरमैन बन गई हैं, नाम उनका संगीता सिंह है। जेबी मोहपात्रा का इन्होंने स्थान लिया है, तो यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2022 में आयोजित 75वें कांस फिल्म फेस्टिवल में किस देश को कंट्री ऑफ ऑनर के रूप में सम्मानित किया गया? तो ध्यान रखिएगा, हमारे देश भारत को यहाँ पर कंट्री ऑफ ऑनर के रूप में सम्मानित किया गया है। डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अच्छा, करंट अफेयर से दो चीज़ें आपको और ध्यान रखनी है कि ये जो कांस फिल्म फेस्टिवल हुआ इसमें हमारे देश की जो अभिनेत्री हैं दीपिका पादुकोण, वो एज ए जूरी शामिल हुई थी।
और यूरोप का पहला देश फ्रांस बन गया है जिसने हमारे यहाँ के यूपीआई ट्रांजैक्शन को मान्यता दी है, यानी कि अब आप लोग फ्रांस में भी इसका यूज कर पाएंगे। तो बी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2022 में फेडरल बैंक ऑफ न्यूयॉर्क के निदेशक मंडल में किसे चुना गया है? तो फेडरल बैंक ऑफ न्यूयॉर्क का जो निदेशक मंडल है इसमें आईबीएम कंपनी के जो सीईओ हैं अरविंद कृष्णा साहब, इनको चुना गया है। तो ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2022 में विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 में किसे चुना गया? तो ये प्रश्न अभी एनटीपीसी में पूछा गया था 2021 के लिए। तो 2021 में ये पुरस्कार शकुंतला हरक सिंह को मिला था, 2020 में ये रतन लाल को मिला था और 2022 में ये पुरस्कार सिंथिया रोशनवेक को मिला है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। ये आप लोग देख सकते हैं, ये सिंथिया रोशनवेक है आपके नासा की और इन्हीं को विश्व खाद्य पुरस्कार दिया गया। अगला प्रश्न है कि मई 2022 में किस कंपनी ने भारत के पहले घरेलू हाइड्रोजन ईंधन वाले इलेक्ट्रिक पोत के निर्माण की घोषणा की है? तो ये जो आपका इलेक्ट्रिक पोत है इसका निर्माण कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड करेगी। तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2022 में किस राज्य की सरकार ने फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब को लॉन्च किया है? तो ये जो फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब है डॉक्टर रेड्डी लैब के साथ में मिलकर के तेलंगाना की सरकार ने लॉन्च किया है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 में भारत के पहले एथेनॉल संयंत्र की स्थापना किस राज्य में की गई है? तो बिहार का जो पूर्णिया जिला है वहां पर भारत के पहले इस प्रकार के एथेनॉल प्लांट की स्थापना की गई है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा आपका करेक्ट। आपको ये भी ध्यान रखना है कि Eastern India Biofuels Private Limited के द्वारा इसकी स्थापना यहाँ पर की गई है और भारत सरकार का ये लक्ष्य है कि 2025 तक हमारे यहाँ पर जो पेट्रोल होता है उसमें हम लोग 20% तक एथेनॉल को मिलाएंगे। अगला प्रश्न है कि मई 2022 में पीएम नरेंद्र मोदी के सलाहकार के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो यहाँ पर अपॉइंटमेंट तरुण कपूर की हुई है। डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तरुण कपूर की बात करें तो ये हमारे फॉर्मर पेट्रोलियम सचिव रहे हैं और इन्हीं को पीएम मोदी ने अपना एडवाइजर अपॉइंट कर दिया है। अगला प्रश्न है कि मई 2022 में कौन सा स्टार्टअप भारत का सौवां यूनिकॉर्न बना है? तो सौवां यूनिकॉर्न बन गया है, नाम इसका है नियो बैंक ओपन। क्या नाम है? नियो बैंक ओपन इसका नाम है। और स्टार्टअप की बात हुई है तो आपको एक और नाम आप जरूर याद रखना है जो कि हमारे फिजिक्स वाला का है, जो कि अलख पांडे सर का एक चैनल है यूट्यूब का, और वो भी हमारे भारत का एक यूनिकॉर्न कंपनी बन गई है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2022 में 35वें स्पेनिश लीग फुटबॉल टूर्नामेंट का जो खिताब है ये किसने जीता है? तो ये जो फुटबॉल टूर्नामेंट का खिताब है इसको रियल मैड्रिड फुटबॉल क्लब ने जीत लिया है और इन्होंने एस्पेनयोल फुटबॉल क्लब को हराया है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई दो हज़ार पचहत्तर में, अ, 2022 में 75वें संतोष ट्रॉफी फुटबॉल टूर्नामेंट का जो खिताब है ये किसने जीता? तो ये खिताब हमारे केरल ने जीत लिया है। संतोष ट्रॉफी वैसे भी आपसे पूछी जाती है, ध्यान रखिएगा फुटबॉल का टूर्नामेंट है। फाइनल मुकाबला केरल और पश्चिम बंगाल के बीच में हुआ था, जिसमें केरल ने 5-4 से पश्चिम बंगाल को हरा दिया। अगला प्रश्न है कि हर साल विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये जो दिवस है हर साल 3 मई को होता है। यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, इस बार का विषय क्या है? तो जर्नलिज्म अंडर डिजिटल सीज, ये इस बार का विषय है। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 में विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? तो जो आपके बेलारूस का एसोसिएशन ऑफ जर्नलिस्ट है, इसी को विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार के लिए चुना गया है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अच्छा, 2021 की बात करें तो 2021 के लिए पुरस्कार फिलीपींस की मारिया रेसा को मिला था, जिनको पिछले साल नोबेल पुरस्कार भी मिल चुका है। और 2020 के लिए ये पुरस्कार जिनेथ बेदोया लीमा को दिया गया था। अगला प्रश्न है कि प्रत्येक वर्ष मई माह के पहले मंगलवार को विश्व अस्थमा दिवस मनाया जाता है, तो बताइए 2022 में यह दिवस कब हुआ? तो अस्थमा जो कि सांस से जुड़ी हुई एक डिसीज है, उसी के प्रति जागरूकता के लिए यह मनाया जाता है और इस साल हमने 3 मई को इसे मनाया है। सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है किस राज्य में मियाँ का बाड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर महेश नगर हॉल्ट किया गया? तो बाड़ा रेलवे स्टेशन जो था इसका नाम बदला गया है आपके राजस्थान में। इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। हर बार नाम बदलने की बात आए तो ये मत समझिएगा योगी जी ही करते हैं, कई बार अन्य राज्यों की सरकार भी इंस्पायर हो जाती है। अगला प्रश्न है किस राज्य की सरकार ने भारत के पहले आदिवासी स्वास्थ्य वेधशाला यानी कि ट्राइबल हेल्थ ऑब्जर्वेटरी बनाने की घोषणा की है? तो ये घोषणा उड़ीसा की सरकार ने की है। ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2022 में किस कंपनी ने भारतीय नौसेना के सर्वे वेसल आईएनएस निर्देशक को लॉन्च किया है? तो ये जो आपका सर्वे पोत है इसको डेवलप किया है Garden Reach Ship Builders and Engineering ने। तो इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2022 में जारी वर्ल्ड एयर पावर इंडेक्स में भारतीय वायुसेना किस स्थान पर रही है? तो ध्यान रखिएगा, दुनिया में अगर हम लोग अन्य सेनाओं की बात करते हैं और उसमें भारतीय सेना को रखते हैं तो भारतीय सेना हमारी छठे स्थान पर है, भारतीय वायुसेना छठे पर है। लेकिन वायुसेनाओं की बात करें तो अमेरिका और रसिया की वायुसेना के बाद में हमारी वायुसेना तीसरे स्थान पर है। सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट।
अगला प्रश्न है, मई 2022 में किस राज्य में हंसा न्यू जनरेशन दो सीटर की जो फ्लाइंग ट्रेनर विमान है इसका डीआरडीओ ने परीक्षण किया है? तो इसका परीक्षण कर्नाटक में किया गया। तो इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2022 में भारत के पहले स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर डैश डैश को भारतीय नौसेना को सौंपा गया है। तो हमारे पास एक पहले से है एयरक्राफ्ट कैरियर जिसका नाम आईएनएस विक्रमादित्य है, लेकिन अब हमारे यहाँ पर कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा पहला स्वदेशी बनाया गया है और इसका नाम है आईएनएस विक्रांत। तो इस प्रश्न के लिए सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्र सरकार के द्वारा किसकी अध्यक्षता में सेमिकॉन इंडिया सलाहकार समिति की स्थापना की गई? तो ये आपके जो सूचना और प्रसारण मंत्री हैं अश्विनी, नहीं, इन आईटी और इंफॉर्मेशन मंत्री, इंफॉर्मेशन एंड आईटी मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव साहब, उनकी अध्यक्षता में निर्माण हुआ है। डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस 2022 का विषय क्या है? तो इसका विषय है आवर प्लानेट आवर हेल्थ। तो हर साल 7 अप्रैल को ये दिवस मनाया जाता है क्योंकि 1948 में इसी दिन विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना हुई थी और इस बार का विषय है आवर प्लानेट आवर हेल्थ। तो बी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 में जो इकतीसवां सरस्वती सम्मान है इससे किसे पुरस्कृत किया गया? तो ये जो सम्मान है इससे पुरस्कृत किया गया है रामदरस मिश्रा जी को। यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। रामदरस मिश्रा जी के बारे में आपको ये ध्यान रखना है कि ये हमारे हिंदी भाषा के राइटर हैं और मैं तो यहाँ हूँ नाम की इनकी जो कविताओं का संग्रह है उसी के लिए ये पुरस्कार दिया गया, तो डी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद किस देश की यात्रा पर गए? तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी की बात करें, ये आपके नीदरलैंड देश की यात्रा पर गए थे। यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको ये भी ध्यान रखना है कि वहाँ पर ये एक ट्यूलिप पुष्प के बाग में गए थे और वहाँ पर आपके येलो ट्यूलिप की एक जो प्रजाति थी उसका नाम इन्होंने मैत्री बदल दिया था, तो ये भी ध्यान रखिएगा, ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में पर्यावरण मंत्रालय ने पर्यावरण के प्रति जागरूकता के लिए किस पहल की शुरुआत की है? तो ये जो पहल है नाम इसका है प्रकृति। क्या नाम है? प्रकृति इस पहल का नाम है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में किस भारतीय राज्य में गणगौर पर्व मनाया गया? तो ये जो गणगौर पर्व है इसे मनाया गया है आपके राजस्थान में। कहाँ पर? राजस्थान में इसे मनाया गया। तो इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में भारत सरकार के द्वारा नए विदेश सचिव के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो हमारे जो नेपाल में राजदूत थे जिनका नाम विनय मोहन क्वात्रा था, वो नए विदेश सचिव बन गए हैं। तो ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। चलिए नीचे कमेंट में मुझे ये बता दीजिएगा कि नेपाल में हमारे नए एम्बेसडर कौन बने हैं, यानी कि हमने किसे नया राजदूत अपॉइंट किया है। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 के लिए किस पत्रकार को चमेली देवी जैन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये जो चमेली देवी जैन पुरस्कार है इससे सम्मानित आरिफा जौहरी को किया गया है। यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि Hurun richest self made women in the world 2022 में किस भारतीय ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो ये जो भारतीय हैं जिन्होंने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है, नाम इनका है फाल्गुनी नायर। क्या नाम है? फाल्गुनी नायर इनका नाम है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको पता होगा कि नायका जो कि फैशन की एक कंपनी है उसकी ये फाउंडर है और ये आपकी सबसे धनी महिला हुई हैं जिन्होंने अपने आप को बिलियनियर बनाया है। अगला प्रश्न है अप्रैल 2022 में किस मंत्रालय के द्वारा स्वनिधि से समृद्धि योजना की शुरुआत की गई? तो ये जो योजना है इसकी शुरुआत आवास और शहरी विकास मंत्रालय ने की है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि प्रत्येक वर्ष कौन सा राज्य अप्रैल के दूसरे सप्ताह में बोहाग बिहू त्यौहार मनाता है? तो ध्यान रखिएगा ये जो बोहाग बिहू त्यौहार है ये असम राज्य में अप्रैल माह में मनाया जाता है। डी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में व्यक्तिगत श्रेणी में किसे कुष्ठ रोगों के लिए अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये जो पुरस्कार है वो डॉक्टर भूषण कुमार को मिला है। इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो पुरस्कार है वो हमारे उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी ने दिया। व्यक्तिगत कैटेगरी में ये पुरस्कार डॉक्टर भूषण कुमार को मिला है। और संस्थागत कैटेगरी की बात करें तो गुजरात का जो सहयोग कुष्ठ यज्ञ ट्रस्ट है उसको ये पुरस्कार दिया गया। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में पीएम नरेंद्र मोदी ने कहां पर प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन किया है? तो हमारे देश के जितने भी प्रधानमंत्री हैं उनके द्वारा किए गए कार्यों के ऊपर यह संग्रहालय बना हुआ है और इसका उद्घाटन दिल्ली में किया गया। तो बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड के द्वारा किस क्रिकेटर को सर रिचर्ड हेडली मेडल से सम्मानित किया गया? तो ये जो पुरस्कार है वो न्यूजीलैंड के तेज गेंदबाज टिम साउदी को मिला है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2023 में जो स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप है इसका आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो ध्यान रखिएगा अगले साल जो पुरुषों का हॉकी विश्व कप है, अगले साल जो पुरुषों का क्रिकेट विश्व कप है और अगले साल जो स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप है, सभी का आयोजन हमारे देश में ही होगा। तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 15 अप्रैल 2022 को किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया है? तो अपना स्थापना दिवस हिमाचल प्रदेश राज्य ने मनाया। इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। हिमाचल प्रदेश के बारे में आपको ये ध्यान रखना है कि 15 अप्रैल 1948 को इसको एक राज्य का दर्जा दिया गया था। बाद में 26 जनवरी 1950 को ग्रुप सी का यह एक स्टेट मिला था, बना था। बाद में जो बिलासपुर है इसको उन्नीस सौ चौवन में इसमें मिला दिया जाता है। हिमाचल प्रदेश एक यूनियन टेरिटरी बनता है 1 नवंबर 1956 को, और उसके बाद में 18 दिसंबर 1970 को एक एक्ट के जरिए भारतीय संघ में यह एक नए राज्य के रूप में 1971 में शामिल होता है। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में केंद्रीय लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष के पद पर किसे अपॉइंट किया गया? तो लोक सेवा आयोग के जो नए अध्यक्ष बने हैं, नाम इनका है मनोज सोनी। क्या नाम है? मनोज सोनी इनका नाम है। तो इस प्रश्न के लिए डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में जो राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग है इसके अध्यक्ष के पद पर किसे अपॉइंट किया गया? तो इसके जो हमारे नए अध्यक्ष बने हैं, नाम है इकबाल सिंह लालपुरा। क्या नाम है? इकबाल सिंह लालपुरा इनका नाम है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2022 में रेजाविक ओपन शतरंज टूर्नामेंट का जो खिताब है वो किसने जीता? तो ये खिताब हमारे भारत के चैंपियन चेस खिलाड़ी आर प्रज्ञानानंद ने जीता है। रेजाविक आपको पता होगा कि आइसलैंड का यह एक राज, मतलब आइसलैंड की ये राजधानी है और इसे जीता है आर प्रज्ञानानंद ने। तो बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2026 में जो अगले राष्ट्रमंडल खेल हैं इनका आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो ध्यान रखिएगा ये जो कॉमनवेल्थ गेम्स हैं इनका आयोजन छठी बार ऑस्ट्रेलिया में किया जाना प्रस्तावित है और ऑस्ट्रेलिया का जो विक्टोरिया प्रांत है उसमें इसका आयोजन होगा। तो यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में असोचैम के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो असोचैम के जो हमारे नए अध्यक्ष बने हैं, नाम इनका है सुमंत सिन्हा। क्या नाम है? सुमंत सिन्हा इनका नाम है। और ध्यान रखिएगा कि जो आपकी रिन्यू पावर नाम की कंपनी है उसके ये फाउंडर, चेयरमैन और सीईओ हैं। तो नाम है सुमंत शर्मा। ये असोचैम के नए प्रेसिडेंट बन गए हैं।
अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में पहला हिंद महासागर नौसेना संगोष्ठी कहाँ पर संपन्न हुई है? तो इसका आयोजन गोवा और अरब सागर में किया गया। तो इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि Duff and Phelps celebrity brand valuation report 2021 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो इस सूची में शीर्ष पर हमारे देश के जो वर्तमान में सबसे बड़े ब्रांड हैं यानी कि विराट कोहली, ये टॉप पर रहे हैं। डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो ये आप लोग देख सकते हैं विराट कोहली टॉप पर हैं, दूसरे पर रणवीर सिंह हैं और तीसरे में इस सूची में है अक्षय कुमार। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में BBC Indian sports women of the year 2021 का अवार्ड किसने जीता? अब ध्यान रखिएगा, पिछले साल बीबीसी के द्वारा जो पर्सन ऑफ द ईयर का पुरस्कार है वो ईमा रादुकानु को मिला था और भारत के लिए ये जो पुरस्कार है ये मिला है मीराबाई चानू को। किसे मिला है? मीराबाई चानू को मिला है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में किस देश की अध्यक्षता में पांचवें बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन का वर्चुअल तरीके से आयोजन किया गया? तो इस साल जो बिम्स्टेक की समिट हुई है इसे होस्ट श्रीलंका ने किया था और भारत के पीएम नरेंद्र मोदी साहब इसमें वर्चुअली शामिल हुए थे। तो सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। विषय भी आपको जरूर ध्यान रखना है। इस बार का विषय रहा towards a resilient region, prosperous economies and healthy people. अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में किस आईआईटी संस्थान में एक पेटा स्केल के सुपर कंप्यूटर परम शक्ति का अनावरण किया गया? तो ये जो परम शक्ति वाला सुपर कंप्यूटर है ये आईआईटी खड़गपुर में स्थापित किया गया है, मतलब इसको स्थापित किया गया है। ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है मार्च 2022 में किस राज्य में स्थित लिविंग रूट ब्रिज को यूनेस्को के संभावित धरोहर सूची में शामिल किया गया? तो लिविंग रूट ब्रिज से पहले भी परीक्षाओं में प्रश्न आ चुके हैं, ध्यान रखिएगा ये लिविंग रूट ब्रिज आपको मेघालय में मिलेंगे और इस प्रश्न के लिए बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में किस राज्य के श्री वीरभद्र मंदिर और मोनोलिथिक बुल को यूनेस्को के अस्थायी धरोहर स्थलों की सूची में शामिल किया गया? तो यहाँ पर ये शामिल हुए हैं कर्नाटक के, ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में व्यापार और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने किस देश में भारतीय आभूषण प्रदर्शनी केंद्र का उद्घाटन किया? तो इसका जो उद्घाटन है वो आपके संयुक्त अरब अमीरात में किया गया है। ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में विश्व की जो सबसे बड़ी कोरियर कंपनी है जिसका नाम फेड एक्स है, इसके सीईओ कौन अपॉइंट किए गए? तो फेड एक्स के जो सीईओ हैं नाम इनका है राज सुब्रमण्यम। क्या नाम है? राज सुब्रमण्यम इनका नाम है। तो इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में वन अनुसंधान संस्थान की डॉक्टर रेणु सिंह नई निदेशक बनी है। तो आपको बताना है कि ये वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है। तो ये आपको मिलेगा देहरादून में। उत्तराखंड की जो राजधानी देहरादून है वहीं पर आपको फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट देखने को मिलेगा और डॉक्टर रेणु सिंह इसकी नई निदेशक बन गई हैं। बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में भारतीय बैडमिंटन संघ के अध्यक्ष के लिए पुनः कौन चुने गए हैं? तो भारतीय बैडमिंटन संघ की बात करें, इसके अध्यक्ष एक बार फिर से हेमंत बिस्वा शर्मा जो कि असम के सीएम हैं वो अपॉइंट कर दिए गए हैं। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत डब्ल्यू एच ओ के साथ मिलकर किस शहर में एक वैश्विक पारंपरिक चिकित्सा केंद्र की स्थापना करेगा? तो ये प्रश्न अभी इस साल एनटीपीसी में आया था और ध्यान रखिएगा ये जो वैश्विक पारंपरिक चिकित्सा केंद्र है ये गुजरात के जामनगर में स्थापित की जाएगी। यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में कौन सा देश 36 वर्षों के बाद फुटबॉल विश्व कप के लिए क्वालिफाई किया है? तो इस देश का नाम कनाडा है। ध्यान रखिएगा इस साल का जो फुटबॉल विश्व कप होगा उसमें कनाडा 36 वर्षों के बाद पुनः खेल रहा है। तो ए ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हुरून ग्लोबल अंडर 40 स्वनिर्मित अरबपति 2022 की सूची में भारत किस स्थान पर रहा है? तो स्वनिर्मित जो अरबपति हैं हमारे देश में काफ़ी संख्या में है और भारत इसमें चौथे स्थान पर है। बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। ये देख सकते हैं कि अमेरिका पहले पर है, चाइना दूसरे पर है, यूके तीसरे पर है और हमारा देश भारत चौथे स्थान पर रहा है। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में किस शहर में भारत की पहली स्टील के कचरे से सड़क का निर्माण किया गया? तो ये जो सड़क है वो आपके सूरत में बनी है। कहाँ पर बनी है? सूरत में इसका निर्माण किया गया है। तो इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में प्रमोद सावंत दूसरी बार गोवा के मुख्यमंत्री बने हैं। तो आपको बताना है गोवा विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने कितने सीटों पर विजय प्राप्त की। तो ध्यान आपको ये रखना है कि गोवा में विधानसभा की टोटल 40 सीटें हैं, जिसमें से बीजेपी ने 20 के ऊपर विजय प्राप्त की और निर्दलीय विधायकों के साथ मिला करके इन्होंने सरकार बना ली। सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के नए महानिदेशक के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? ध्यान रखिएगा अभी जो हमारे आईएलओ के महानिदेशक हैं उनका नाम है गे राइडर। हेडक्वार्टर इसका जिनेवा में है। तो हमारे जो गिलबर्ट होंगबो हैं, क्या नाम है? गिलबर्ट होंगबो, जो कि टोगो देश के पूर्व पीएम रहे हैं, इनको अपॉइंट किया गया है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको ये ध्यान रखना है कि गिलबर्ट होंगबो साहब का जो कार्यकाल है वो 1 अक्टूबर 2022 से शुरू होगा। तो करंट टाइम में जो इसके चेयरमैन हैं उनका नाम है गे राइडर।
अगला प्रश्न है, मार्च 2022 में आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने किस शहर में वर्णिका नामक इंक निर्माण इकाई का उद्घाटन किया है? यानी कि जो हमारे नोट में इंक का प्रयोग किया जाता है उसका निर्माण इसमें किया जाएगा और ये आपकी बनी है मैसूर में। कहाँ पर? मैसूर में इस इंक निर्माण इकाई का उद्घाटन किया गया है। तो ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में मीडियम रेंज की जो सरफेस टू एयर मिसाइल है इसका परीक्षण किया गया है। तो बताइए डीआरडीओ ने किस देश के सहयोग से इसे डेवलप किया है? तो इसे हमने इजराइल के सहयोग से डेवलप किया है। यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में किस अभिनेत्री को मानसिक स्वास्थ्य जागरूकता के लिए टाइम 100 इम्पैक्ट अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो ये जो अवार्ड है वो मिला है अभिनेत्री दीपिका पादुकोण को। किसे मिला? दीपिका पादुकोण को ये पुरस्कार मिला। तो यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में ऑस्कर पुरस्कारों में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ विजुअल इफेक्ट के लिए अवार्ड दिया गया? तो ये जो अवार्ड है वो आपकी ड्यून नाम की मूवी को मिला है। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। आपको ये ध्यान रखना है कि डबल निगेटिव नाम की जो ब्रिटेन की कंपनी है उसके द्वारा इसके वीएफएक्स को डिजाइन किया गया था, यानी कि उसका विजुअल इफेक्ट जो है वो इसी कंपनी ने दिया था। और ये जो डबल निगेटिव नाम की कंपनी है उसके सीईओ एक भारतीय हैं, ठीक है, नाम इनका नमित मल्होत्रा है। तो ये नाम आपको जरूर ध्यान रखना है। और बेस्ट विजुअल इफेक्ट के लिए ये पुरस्कार ड्यून मूवी को मिला है, बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सर्वाधिक ध्वनि प्रदूषण शहर कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा जो ध्वनि प्रदूषण से प्रभावित शहर है वो बांग्लादेश की राजधानी ढाका है। यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। आपको ये ध्यान रखना है कि अगर हम लोग अपने भारत के सबसे ज़्यादा ध्वनि प्रदूषण वाले शहर की बात करते हैं तो इसका नाम मुरादाबाद है और ये दुनिया में दूसरे स्थान पर है। अगला प्रश्न है कि मार्च 2022 में जो अर्थ आवर दिवस है ये कब मनाया गया? तो ये दिवस काफ़ी पूछा जाता है परीक्षाओं में, अभी सीजीएल में भी दो बार ये दिवस पूछा गया था। ध्यान रखिएगा ये हम लोग 26 मार्च को मनाए हैं इस साल। हर साल मार्च महीने के आखिरी शनिवार को ये मनाया जाता है और इसकी शुरुआत वर्ष 2007 में आपके सिडनी शहर से की गई थी, यानी कि ऑस्ट्रेलिया का जो सिडनी शहर है वहाँ से इसकी शुरुआत हुई थी 2007 में। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में भारत की पहली प्लास्टिक वेस्ट न्यूट्रल कंपनी कौन बनी है? तो इस कंपनी का नाम है डाबर। क्या नाम है? डाबर इस कंपनी का नाम है। तो कंपनी का ये दावा है कि जितना भी इन्होंने प्लास्टिक का यूज किया था अपने प्रोडक्ट के निर्माण में, उतना प्लास्टिक इन्होंने फिर यहाँ पर यूटिलाइज कर लिया है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में फ्रैंक वाल्टर स्टीनमेयर किस देश के पुनः राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो ध्यान रखिएगा, ये आपके जर्मनी के पुनः राष्ट्रपति चुने गए हैं। हालांकि जर्मनी में जो पावर होता है वो यहाँ के चांसलर के पास में होता है और जिस पद पर आपको ओलाफ स्वार्ज स्कॉल्स देखने को मिलेंगे, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में इसरो ने किस रॉकेट की सहायता से earth observation satellite zero four, inspire sat one और I N S two D satellite को लॉन्च किया है? तो ये हो जाएगा P S L V C fifty two. क्या है? P S L V C fifty two इसका नाम है। तो इस प्रश्न के लिए ए ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला और आखिरी प्रश्न है कि फरवरी 2022 में उत्तराखंड की सरकार ने किस अभिनेता को ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो इन अभिनेता का नाम है अक्षय कुमार। क्या नाम है? अक्षय कुमार इनका नाम है और उत्तराखंड की सरकार ने इनको अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। तो इस प्रकार से जनवरी से जून के बीच में जो हमारे 100 सबसे बेहतरीन प्रश्न थे 500 प्रश्नों में से, उसको हमने डिस्कस कर लिया है। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो लाइक करने के साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। वीडियो की यहीं समाप्ति करते हैं। जय हिंद, जय भारत और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।